माग महात्मे का दस्वा अध्याई यम्दूत कहने लगे कि हे वैश्य एक बार भी गंगा जी में स्तान करने से मनुष्य सब पापों से छूट कर अत्यन्त शुद्ध हो जाता है जो मनुश्य गंगा जी को दूसरे तीर्थों के समान समझता है वह अवश्य नर्क में जाता है बगवान के चर्णों से उत्पन हुई गंगा जी के पवित्र जल को शिरी शिव जी अपने मस्तक में धारन करते हैं वह ब्रह्मा जो संदेहे रहित प्रकृती से अलग और निर् चाता इसलिए मनुश्य को अवश्य मेव गंगा जी मेंस्तान करना चाहिए यह वैश्य जो ब्रह्मन दान लेने का अधिकारी होकर भी दान नहीं लेता वह अकाश के नक्षत्रों में चंद्रमा के समान है जो कीचर से गव को निकालता है जो रोगी की रक्षा करता है या ज समय सनान के पश्चात जो सोला प्रणायाम करते हैं वह गोर पापों से बच जाते हैं जो परायस्तरी को माता समान मानते हैं वह यम की यातना को नहीं भोगते जो मन से कभी परस्तरी का चिंतन नहीं करता है वह दोनों लोगों को अपने अधीन करता है जो परायधन को मिट् पिता की सेवा देवता तुल्य करता है वह यमद्वार नहीं देखता और जो गुरु की सेवा करते हैं वह ब्रह्म लोग को प्राप्त होते हैं शील की रक्षा करने वाली इस्तरी धन्य है शील भंग करने वाली इस्तरी यम लोग जाती है जो वेदों और शास्त्रों को और सहिता पढ़ते और सुनते हैं तथा जो स्मृति का व्याख्यान और धर्म शास्त्र समझते हैं या जो वेदांत में लीन रहते हैं वह पाप रहित होकर भ्रह्म लोग को प्राप्त होते हैं जो अग्यानियों को वेद शास्त्र का ग्यान देते हैं वे देवताओं से भी प को इस संसार रूपी नरक को पार करने के लिए भगवान की भक्ती के सिवाई दूसरा और कोई उपाय नहीं भगवान की भक्ती न करने वाले मनुश्य को चांडाल के समान समझना चाहिए भगवान के भक्त अपने माता-पिता दोनों के कुलों को तार देते हैं और उनको नरक में नहीं रहने देते और जो मनुष्य वैश्नव का भोजन करते हैं वेबी भगवान की कृपा से श्रेष्ट गती को प्राप्त होते हैं बुद्धि मान को सदेव वैश्नव का अन्न खाना चाहिए इससे बुद्धि पवित्र होकर मनुष्य पाप नहीं करता गोविंदाय नमह इस मंत्र का जाप करता हुआ जो मनुष्य मृत्यू को प्राप्त होता है वह परमधाम को प्राप्त होता है इसमें कोई संधे नहीं है जो ओम नमह भगवतेवा सुदेवायः मनमो नारायन इस द्वादशाक्षर मंत्र या ओम अश्टाक्षर मंत्र का जाप करता है उसके भ्रम इत्यादी बड़े पाप नश्ठ हो जाती है यहां पर माख महात्मे का दस्वा अध्याय पूर्ण होता है अगर आपको यह पसंद आया है तो इससे लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और हमारी चैनल स्प्रिच्वल वैल्यूस को सब्सक्राइब करें का थन्यवाद